Hey guys welcome back last episode में हमने देखा कि Ather scooter किन लोगों के लिए सूटेबल नहीं है। अगर आपने वो एपिसोड नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ज़रूर देखिएगा। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि Ather scooter किन लोगों के लिए सूटेबल है। ये उन लोगों के लिए सूटेबल है जो जिसके डेस्टिनेशन ऑफिस या कॉलेज ये 30 किलोमीटर के अंदर होता। ब्रेक जर्नी नहीं, ये सिंगल राइड, क्योंकि आप ऑफिस जाने के टाइम में आप किधर उतर के चार्ज तो नहीं कर सकते हैं, कॉलेज जाने के टाइम में आप उतर के चार्ज नहीं कर सकते, तो आपका सिंगल राइड 30 किलोमीटर्स के अंदर हो तो आपको ये स्कूटर सूटेबल है। जो कोई रेगुलरली ब्रेक जर्नी करता हो, जैसे कि कोई सेल्समैन हुआ जो आप मल्टीपल क्लाइंट्स को मिलना है उसको दिन में, या मल्टीपल डेस्टिनेशन पर या ट्रैवल करते हैं दिन में, तो उनके लिए तो बहुत सूटेड व्हीकल है। मल्टीपल कॉल्स कर सकते हैं, ज़्यादा कॉल कर सकते हैं, 300 किलोमीटर तक भी यात्रा कर सकते हैं। ये पाँच बार चार्ज करके 300 किलोमीटर भी यात्रा कर सकते हैं विद इन टेन आवर्स। तीसरा, जो व्यक्ति नया स्कूटर लेना चाह रहा है तो Ather scooter आपके लिए बेस्ट है। So this is one of the best scooters available in the market. अगर आप Ather Grid के अंदर हैं, फिलहाल तो बेंगलुरु में है, अगर आप बेंगलुरु में Ather Grid के अंदर है, ज़रूर खरीदिए ये bike. This bike is made for you. ये बात ध्यान रखिए कि ये बाइक सभी जगह पे अवेलेबल नहीं होगा, तो आपकी जगह पे अवेलेबल है तो आप ज़रूर खरीदिए ये बाइक। अगर आप स्कूटर रेंटिंग बिजनेस में हैं तो ये बाइक बहुत सूटेबल है आपके लिए। गोवा में तो बहुत पॉपुलर है स्कूटर रेंटिंग, हैम्पी में भी पॉपुलर है, कोची में भी पॉपुलर हो रहा है ये। तो अगर आप स्कूटर रेंटिंग बिजनेस में हैं तो आपके लिए ये स्कूटर बहुत ही सूटेड है। गोवा में होंडा एक्टिवा स्कूटर ढाई सौ रुपये, two fifty rupees per day का रेंट पे जाता है, per hour twenty rupees. Season में तो ये डबल हो जाता है। एनफील्ड का हज़ार बारह सौ ऐसा रेट है, और हार्ली डेविडसन का रेंट है फोर थाउजेंड रुपीज़, चार हज़ार रुपये दिन का। Ather स्कूटर में खासियत ये है कि आप उसको जियो फेंसिंग कर सकते हैं, जो ये एरिया के बाहर ऑपरेट ना हो। तो बाइक थेफ्ट होने का चांसेस बहुत कम है। कंपनी को बोल के मोटर स्टॉप कर सकते हैं आप और बाइक लॉक हो जाते हैं। तो ये स्कूटर रेंटिंग बिजनेस के लिए Ather स्कूटर बहुत ही सूटेबल है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत सूटेड है ये व्हीकल, क्योंकि आपको बार बार आपको पेरेंट्स से रिफ्यूलिंग करने के लिए पैसे नहीं मांगने पड़ते हैं। आप घर पे चार्ज कर सकते हैं, आपके दोस्त के घर पे चार्ज कर सकते हैं, Ather Grid में चार्ज कर सकते हैं और करीबन आप जितना दिन भर गाड़ी यूज़ कर सकते हैं तो उतना ही आपको प्रॉफिटेबल होगा। पाँच पाँच चार्ज करके 300 किलोमीटर भी यूज़ कर सकते हैं बाइक को। इसका स्पीड 80 किलोमीटर होने के कारण ये ओवर स्पीडिंग के लिए सूटेबल नहीं है, तो पेरेंट्स को ये गिफ्ट कर सकते हैं, स्टूडेंट्स को, अपने बच्चों को। कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत ही सूटेड मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है। अगर आप जीपीएस नेविगेशन पे काफ़ी निर्भर है तो ये स्कूटर आपके लिए बहुत ही सूटेड है। अगर आप ट्रैवल स्मार्ट करते हैं ट्रैफिक अवॉइड करने के लिए, रोड क्लोजर अवॉइड करने के लिए, तो ये बहुत ही सूटेड है आपके लिए। बारिश के टाइम में मोबाइल पे आप नेविगेट नहीं कर सकते क्योंकि आपका मोबाइल ख़राब होने का चांसेस है, जबकि Ather का डैशबोर्ड नेविगेशन वाटरप्रूफ है तो आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। और कोई लोकेशन आपको अगर फ़ोन पे मिलता हो तो आप सेंड टू स्कूटर कर सकते हैं, तो आपके डैशबोर्ड पे ये डिस्प्ले होगा आपका लोकेशन कहाँ जाना है। और पीक ट्रैफिक के टाइम में आप देख सकते हैं कि कौन सा रोड कंजेस्टेड है, तो वो रोड अवॉइड करके दूसरा गली से निकाल सकते हैं गाड़ी को। तो काफ़ी एडवांटेजेस है ये नेविगेशन का। अगर आपके फ्रेंड्स के पास Ather scooter है या आपके फ्रेंड्स Ather scooter ले रहे हैं तो आपको भी Ather scooter लेना ही पड़ेगा, क्योंकि ट्रैफिक लाइट्स में तो वो तो आगे निकल जाएंगे, आप तो रह जाएंगे पीछे। तो आपका फ्रेंड्स का Ather scooter है तो आपको भी Ather scooter लेना ही पड़ेगा। अगर आप एनवायरनमेंट को क्लीन करना चाहते हो तो आपको Ather scooter लेना पड़ेगा, क्योंकि Ather scooter में पोल्यूशन बिल्कुल ज़ीरो है। अगर आप india का पेट्रोल डॉलर्स बचाने की सोच रखता हो, अगर आप इंडियन रुपी को स्ट्रॉन्ग करने में यकीन रखता हो, तो ये देश के लिए बहुत ही अच्छी बात है और ये देश के हित में काम करेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जुड़े रहिए, आपके फ़ायदे की बात हम करते रहेंगे। धन्यवाद।